ऋगवेद से छब्बीस। सृष्टि और सृष्टा। यह ब्रह्मांड सहस्र शीर्ष, सहस्राक्ष, सहस्रपाद वाले विराट की निर्माण में सक्रिय दस उंगलियों से आवृत है। जिस सृष्टि का निर्माण हो चुका है और जो अभी निर्माण के क्रम में है, वह सब एकमात्र वह विराट ही है। उसके एक चरण में समस्त प्राणी हैं और उसके तीन चरण अनंत में अवस्थित हैं। वह इस जगत के समग्र विस्तार से भी विराट और विभ्राट है। वही अविनाशी, वही सतत विद्यमान इस सृष्टि के समस्त जीवों का स्वामी है। जिन जीवों का अभिवर्धन अन्न से होता है, वनस्पतियाँ जो अन्न पर निर्भर नहीं हैं, वे भी उसी में समाहित हैं और वह सब में संव्याप्त है। वह विराट जो मूल सृष्टि तत्व है, परम पुरुष से उत्पन्न है, वही विराट प्रकट होने के बाद विभाजित होने लगा, जिससे भूमि आदि पिंडों तथा विकास क्रम में प्राणियों का उद्भव हुआ। उसी विराट से सृजन यज्ञ आरंभ हुआ, जिसमें घृत रूप में वसंत, ईंधन रूप में कृष्ण, ग्रीष्म और हविष्य के रूप में शरद का उपयोग किया गया। देव और ऋषि इस सृजन यज्ञ के माध्यम बने। उस विराट पुरुष को यज्ञ में समायोजित कर यजन कार्य आरंभ किया। उस यज्ञ से पोषक सार तत्व उत्पन्न हुआ। उसी से गमनशील वायु वन वायु, वन तथा ग्रामों में रहने वाले प्राणियों की उत्पत्ति हुई। उसी से दोनों ओर दांत वाले पशु, अश्व, गो, भेड़, बकरी आदि की उत्पत्ति हुई। MadanMohan Tarun के द्वारा लिखित एवं उन्हीं के द्वारा पठित।